Hello friends, welcome back to my channel. तो यहाँ है ना मेरा जो काम है शुरू हो जाता है मॉर्निंग से और हर मॉर्निंग का कुछ कुछ काम फिक्स है, जैसे कि ब्रेकफास्ट बनाना, लंच बनाना, लेकिन इस बीच बहुत सारे ऐसे काम हैं जो हर रोज़ चेंज हो जाते हैं। जिस दिन मुझे है ना घी निकालना होता है ना, तो मेरा सबसे पहला टारगेट रहता है कि मैं मलाई जो दूध की है ना वो निकाल के बाहर रख दूँ, जिससे कि जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा तो मैं घी वगैरह निकाल लूँगी। और देन जो भगोनी होती है दूध की, मैं उसमें है ना चाय वगैरह बना लेती हूँ। और ये है पालक जो मेरा थोड़ा सा बच गया था, तो मैं है ना इसे आटे में गूँथ लूँगी और पर इसके है ना मैं रोटी बना लूँगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पालक नहीं था तो मैंने इतना चॉप कर लिया कि इसको आटे में है ना गूँथ लूँ और बहुत आराम से है ना बच्चे खा भी लेते हैं। तो ये मैं सुबह-सुबह है ना अपने जो है आटा बना रही हूँ और यहाँ अभी बस मेरे बेटे का और मेरे हस्बैंड का जो है लंच होगा और बाकी बेटी को है ना मैं सुबह-सुबह भेज चुकी होती हूँ उसका लंच वगैरह सब कुछ पैक करके, क्योंकि सुबह की जो भागदौड़ होती है ना 5 बजे की, उस वक्त बिल्कुल भी किसी चीज़ का होश नहीं रहता, आधा पौन घंटा सिर्फ हमारे किचन में निकल जाता है। तो देन उसके बाद मैं है ना सब्ज़ी वगैरह बनाना शुरू करती हूँ। तो यहाँ मैं गोभी, आलू और मटर की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो बस ये झटपट बनने वाली सब्ज़ी है, इसमें केवल मैं जो गोभी होते हैं ना तो वो पहले से ही काट के रख लेती हूँ रात में ही। और कई बारी जैसे छोटा सा फूल होता है तो वो मैं फिर सुबह ही कर लेती हूँ। सुबह कई बारी मैं इसलिए गोभी का काम नहीं करती हूँ क्योंकि जो मॉर्निंग रहता है ना उस वक्त अपनी आँखें ना बहुत अच्छे से खुली हुई नहीं होती है और गोभी के अंदर कुछ कीड़े वगैरह रहते हैं या गोभी को बहुत अच्छे से बारीकली क्लीन करना पड़ता है। तो इस वजह से ये काम ना मैं केवल अपना जो है रात में कर लेती हूँ। सुबह बिल्कुल है ना ऐसा लगता है सिर्फ हम काम कर रहे हैं, दिमाग चल रहा है और आँखों से है ना कुछ नज़र नहीं आ रहा। तो यहाँ जो अभी मैं ना साथ के साथ सैलेड वगैरह जो भी रखना होता है या दही रखना होता है तो वो मैं पहले ही तैयारी करके रख देती हूँ, क्योंकि ये छोटे से काम रहते हैं। देन उसके बाद अपनी जो है सब्ज़ी वगैरह चॉप करूँगी और झटपट बनने वाली सब्ज़ी ही मैं मॉर्निंग में लेती हूँ जो बहुत ज़्यादा टाइम ना लगाए। और साथ में आटा पहले गूँथ लेती हूँ जिससे कि उसको थोड़ा सा अच्छा होने में टाइम लगता है।
तो यह दूसरी साइड पे है ना, जैसे ही आ, मैं सब्ज़ी को शिफ्ट कर देती हूँ, सब्ज़ी को बनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो मैं पहले बिना मसाले के ही है ना ढक के पका लेती हूँ, थोड़ा सा जल्दी पक जाती है। देन उसके बाद मैं इसमें मसाले ऐड करती हूँ। और अब ये अपना जो है साइड में बनती रहेगी, चाय बन रही है और एक साइड पे मैं रोटियाँ सेकना शुरू कर दूँगी। और जैसे जैसे मेरी रोटियाँ सिक जाएँगी साथ में मेरी सब्ज़ी भी बन जाएगी। और जैसे सुबह मैं 5 बजे उठती हूँ तो काफ़ी सारे काम ना मेरे जल्दी हो पाना पॉसिबल है, क्योंकि अगर मैं थोड़ा सा भी लेट करूँगी ना तो मेरे शायद बहुत सारे काम रह भी जाएँगे, क्योंकि सुबह का काम केवल है ना खाना बनाने तक सीमित नहीं रहता है, बहुत सारे काम हैं जो है ना हमें दिन भर में निपटाने पड़ते हैं। तो बेटर है कि सुबह जल्दी उठ के है ना थोड़ा सा अपने लिए भी टाइम निकाला जाए। तो यहाँ है ना बहुत सारी चीज़ों से सोचना पड़ेगा बच्चों को हरी हरी सब्जियाँ देने का, क्योंकि अब सर्दियाँ आ गई हैं तो बहुत कुछ देना भी होगा। तो देखिए यहाँ पे रोटी बन चुकी है और साथ में सब्जी वगैरह सब कुछ रेडी है। तो बस यहाँ पे जैसे ही मैं लंच बॉक्स पैक कर देती हूँ, ये लोग घर से चले जाते हैं और घर का कुछ इस तरीके से हाल हो जाता है। और यहाँ मेरी सब्जी पड़ी हुई है जिसको मुझे क्लीन करना है, मेरे कपड़े पड़े हैं जिनको मुझे फ़ोल्ड करना है, बिस्तर वगैरह सब कुछ, चादर वगैरह चेंज करना है। और हर लेडीज़ का ना यही हाल है जो घर में रहती हैं, उनको ये काम है ना फिर तसल्ली से पीछे से करना पड़ता है और बहुत सारा करना पड़ता है, क्योंकि हर रोज़ घर को है ना क्लीन करना, डेकोर करना, ये सारी चीज़ें है ना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो सिर्फ खाने तक तो सीमित नहीं है, अब इन सारे कामों को भी निपटाना है। तो जैसे मेरा बच्चा तो छोटा है तो बहुत सारी जगह है ना ऐसे ही बिखेर देता है, कहीं टॉयज़ रहते हैं, कहीं कुछ रहता है, लेकिन बहुत सारे घर में है ना बच्चे बड़े भी होते हैं तब भी घर का हाल कुछ ऐसा ही हो जाता है, क्योंकि सबके बस की बात भी नहीं है कि वो अपनी चीज़ों को है ना उनकी जगह पर रखें। और बहुत मुश्किल है ये सब ऑर्गेनाइज़ करना या सबको ये सिखाना कि तुम अपनी चीज़ें अपनी जगह पर रखो। मुझे लगता है जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं ना, जब उनके ऊपर ज़िम्मेदारियाँ आती हैं तो वो सब कुछ सीख जाते हैं। शायद जब मैं भी छोटी थी तो मैं ये सारे काम नहीं करती थी, या जब ये बोलूँ कि एक एज थी तब भी मैं नहीं करती थी, क्योंकि मैं मम्मी की छत्र छाया में थी, तो शायद कभी इन सारे कामों को इम्पोर्टेंट नहीं दिया होगा।
बट जैसे ही ज़िम्मेदारी पड़ती है, लगता है कि ये काम खुद को करना है तो अपने आप आ जाता है। तो बच्चों को भी मैं ना बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देती हूँ। मैं अरू को बस यही बताती हूँ कि अपनी चीज़ों को इधर उधर पटको मत, बाकी सब संभाल के रखो, जिससे कि जब तुम तुम्हें ज़रूरत पड़े तो वो तुम्हें मिल पाए। दैट्स इट. इससे ज़्यादा उसको और कोई चीज़ मुझे नहीं अभी बतानी है, वो अपने आप धीरे धीरे सीख जाएगी। तो अभी काफ़ी टाइम बाद मैं ना अपनी बेडशीट चेंज कर रही हूँ और ये वाइट कलर की बेडशीट है और मुझे नहीं पता ये अभी कितना टाइम चलने वाली है क्योंकि बहुत जल्दी गंदी हो जाएगी। और सभी घर की चेंज करने वाली हूँ, दोनों कमरों की बेडशीट और सोफ़े कवर वगैरह, क्योंकि अभी है ना जाने आने में बहुत ज़्यादा टाइम निकल गया था और ये सारी चीज़ें रह गई थी। और आज अरू का स्कूल बैग यही है क्योंकि वो पिकनिक पे गई थी और अपना दूसरा यूनिकॉर्न बैग लेकर के गई थी। तो सारी बुक्स वगैरह फिर है ना इधर उधर हो जाती हैं तो वो भी मैं ड्रॉर में डाल देती हूँ। तो यहाँ बस अपने अपने दोनों तीनों चीज़ों को है ना जब हम लोग बेड या सोफ़े वगैरह सब कुछ कवर वगैरह चेंज कर देते हैं ना तो एक अलग सी फ्रेशनेस आ जाती है घर में। जिस दिन सारी चीज़ें चेंज कर देती हूँ, बेडशीट या सोफ़े कवर, उस दिन है ना घर बिल्कुल नया सा लगता है, खुद से ही बहुत ज़्यादा अच्छा सा फ़ील होता है। हालाँकि इन सब कामों में बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, लेकिन ये काम है ना जब हो जाते हैं ना तो खुद को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो इसलिए ना शायद ऐसे ही चीज़ें देख के ना एनर्जी खुद से खुद ही आ जाती है कि घर अच्छा लगेगा। और ये एक शौक़ की बात भी होती है, बहुत सारे लोगों को ऐसा शौक़ होता है और मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है कि मेरा घर ना आ, मैं क्लीन रहे और खूबसूरत लगे। क्लीन होने के बाद ना हर घर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, वो उसमें चाहे सामान महँगा हो, सस्ता हो, ना हो तो भी, लेकिन क्लीन घर अच्छा लगता है। तो जैसे ही ये सब साफ़ हो जाता है।
तो बच्चों के आने से पहले तक तो काफ़ी अच्छा ही रहता है, उसके बाद फिर ये फिर से वैसे ही हो जाता है, तो उससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी तो फिर नेक्स्ट डे है ही है हमारा सारा काम। तो अभी हमारा काम यहाँ ख़त्म नहीं हुआ है, तो अभी तो फिर से हमें स्टार्ट करना है। तो यहाँ सारी चीज़ें मैंने क्लीन करके बिछा दी हैं, सारे कवर वगैरह मैं झाड़ देती हूँ। तो देन उसके बाद जैसे ही मैं नहा कर के आई हूँ और मेरे पास है ना बहुत सारी सब्जियाँ आई हुई थी और उनको मैंने ये रात में आई हुई थी, तो उस वक्त मैंने इसको क्लीन नहीं किया। और देन सुबह फिर मुझे ये था कि पहले मैं अपना पूरा किचन वगैरह क्लीन कर दूँ, घर साफ़ कर दूँ, उसके बाद मैं इसे लेके बैठूँगी, क्योंकि सब्जी का काम छोटा नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो बस अब मैं इनको साफ़ करके रख लूँगी और जो सब्जियाँ चॉप करके रखने वाली होती हैं तो उनको भी मैं ना काट करके रख लेती हूँ, जो जिन्हें काट के रखा जा सकता है। तो यहाँ सारे जो है सब्जियों को वॉश किया जाएगा और देन इसको है ना अच्छे से ड्राई करने के बाद ही मैं फ्रिज में रखूँगी, जो भी चीज़ें उसमें रखने वाली होंगी। तो फ्रिज में भी जगह बनानी पड़ती है क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़ा फ्रिज नहीं है मेरा, तो उसमें भी है ना चीज़ों को अच्छे तरीके से रखने के लिए उससे पहले है ना मुझे फ्रिज भी क्लीन करना पड़ता है। इसमें मैं इंक्लूड नहीं कर रही हूँ क्योंकि फिर है ना बहुत लंबा वीडियो हो गया था और बहुत ज़्यादा चीज़ें एक साथ में दिखा दूँ ना तो कुछ समझ नहीं आता है। तो यहाँ बस अब मेरा जो है मैंने मलाई निकाल के रखी थी ना, तो मैं डायरेक्ट ऐसे ही कढ़ाई में रख देती हूँ और धीरे धीरे अपने जैसे किचन में काम कर रही हूँ तो इसे चलाती जाऊँगी और अपना काम करती जाऊँगी। तो बस अब यहाँ पे है ना शकरकंदी थी तो मैं उसको है ना उबाल लूँगी और ये मैं बच्चों को देने वाली हूँ। और ये चीज़ ऐसी है झटपट जिस दिन आया है उस दिन अगर कर लूँ तो ठीक है, अदरवाइज़ ये फ्रिज में ही रह जाता है, तो पहले ही करके रख लेती हूँ। तो यहाँ मेरे फिर से तीनों काम एक साथ में चल रहे हैं और काम का एंड नहीं होता है, काम आप जितना चाहे ले लो घर में उतना ही मिलता चला जाएगा, तो काम का कभी अंत होने वाला नहीं है। तो बस यहाँ पे अभी मेरे है ना आटा लेकर के आई थी, तो वो है ना मैं इसमें डालूँगी। अभी तक मैं सिर्फ कट्टे से निकाल रही थी और क्योंकि मेरे इसमें भी कुछ आटा पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा कि पहले ड्रम को है ना अच्छे से क्लीन कर लूँगी। तो मैं डायरेक्ट एक के ऊपर एक आटा करके नहीं डालती हूँ, उसको जब मैं अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, धूप लगा लेती हूँ ना, तब मैं उसमें आटा है ना दोबारा भरती हूँ। और यहाँ आटे में जैसे कई बारी क्या होता है ना कीड़े लग जाते हैं, तो उसके लिए है ना कीड़े एक्चुअली लगते कैसे कि अगर हमारा हाथ गीला हो, जैसे मेरे हाथ में चूड़ी है या कोई मैं ब्रेसलेट वगैरह पहनी हो और हाथ मेरे गीले हैं, कंप्लीट ड्राई नहीं होते हैं, उससे कुछ ना कुछ ड्रॉप अगर पानी का गिर जाता है ना तो वो धीरे धीरे कीड़े हो जाते हैं। तो मैं पहले तो यही श्योर करती हूँ कि मेरे हाथ बिल्कुल है ना ड्राई रहे जब भी मैं ये आटे का काम करूँ। और दूसरी चीज़ इसमें है ना मैं दालचीनी की जो स्टिक होती है ना वो डाल देती हूँ। पहले मैं लौंग डालती थी और लेकिन अब मैं है ना इसमें दालचीनी की स्टिक डाल देती हूँ, वो सबसे ज़्यादा अच्छा काम करता है। और बहुत सारे आटे, बेसन या सूजी इन सब में डाल के रखती हूँ। तो यहाँ है ना मैं अब सूजी भून के रख लूँगी, क्योंकि अभी मैंने है ना फिर पैकेट निकाला और सूजी जैसे है ना पैक रहता है तब तक तो ठीक रहता है, लेकिन वो आधा भी खुल जाए ना तो फिर उसके ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो मैं इसको है ना हलवे के लिए भून के रख लूँगी, जिससे कि जब भी हलवा सूजी का बनाना हो तो वो इंस्टेंट बनाया जा सके। तो अभी ये था कि एक साइड पे मेरी जो है शकरकंदी हो गई थी और मुझे है ना बच्चों को देना था। और सूजी का यही है कि आप उसको है ना चलाते रहो चलाते रहो तो तो ठीक रहता है, अदरवाइज़ ना वो नीचे से जलना शुरू हो जाती है। तो ये लग के करने वाला काम रहता है, तो मैं बीच बीच में है ना इसे बंद कर देती हूँ। और यहाँ मेरे जो और कपड़े वॉश हो रहे थे और उसके बाद मैं है ना अब बेडशीट वगैरह डाल दूँगी इसमें धोने के लिए, क्योंकि फिर इनको भी है ना यहाँ पे जगह देनी पड़ती है। और जैसे बेडशीट वगैरह रहती है तो दोनों हैं और सोफ़े कवर है तो इनमें थोड़ा सा ना टाइम लगता है, एक दिन में नहीं वॉश करके डालती हूँ। सोफ़े के कवर दो दो तीन तीन पीस करके मैं वॉशिंग मशीन में डालती हूँ, क्योंकि मेरे और भी कपड़े वॉश हो रहे होते हैं। तो यहाँ शकरकंदी अपने जो है अच्छे से है ना उबल गई है और बहुत कम टाइम में मैंने इसे बंद कर दिया था तो अच्छी हो गई, अदरवाइज़ है ना ये पड़ी रहती ना तो घुल जाती। मुझे यही लग रहा था कि मैं और कामों में लग गई हूँ, कभी ऐसा ना हो कि एक काम मेरा ख़राब हो जाए, क्योंकि अक्सर ऐसा हो जाता है कि आप चा तीन चार काम जब एक साथ लेते हैं ना तो और वो एक चीज़ ज़रूर ख़राब होती ही है, बट फाइनली सारी चीज़ें ठीक ही हुई। और क्योंकि सभी काम बहुत ज़रूरी भी थे और कल के लिए या अगले दिन के लिए मैं टाल भी नहीं सकती थी। और चलिए यहाँ पे मेरा घी भी निकल आया है, जिसको बड़ा टाइम लगता है और मुझे ये घी निकालने का काम ना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, बट जैसे ही मलाई इकट्ठी होती है तो फिर उसका क्या ही कर सकते हैं तो मुझे है ना फिर घी निकालना पड़ता है और बहुत ज़्यादा नहीं निकलता है, लेकिन यह है कि ये भी एक काम है जिसको निपटाना पड़ता है। तो बस यहाँ पे है ना मेरी सब्ज़ी वगैरह जो है ड्राई हो गई थी तो वो मैंने रख दी। यहाँ मैंने शाम का बस ये कढ़ी बना ली थी क्योंकि मेरे पास छाछ थी, मैंने पिछले ब्लॉग में आपको बताया था तो उसको भी मुझे यूज़ करना था। और साथ के साथ है ना मैंने जो करेले कट किए थे ना तो मैंने करेले की भी सब्ज़ी बना ली। तो बस ये कढ़ी मैंने बिना पकौड़े की बनाई है क्योंकि मैं बिना पकौड़े की जल्दी वाली कढ़ी बनाती हूँ। तो ये है करेले की सब्ज़ी। तो यहाँ मेरा शाम का जो है डिनर रेडी हो चुका है और इसी के साथ मैं अपने ब्लॉग का भी एंड करती हूँ। ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करना और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching, bye.